हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले एक शेयर से रिलेटेड जिसका नाम है Jash Engineering Ltd. तो Jash Engineering Ltd करता क्या है, क्या बिजनेस मॉडल है, ओके, फाइनेंशियल्स किस तरीके के है, क्या शेयर को यहाँ पर लेना चाहिए, बेचना चाहिए, वो लेवल्स में आपको बताता हुआ नजर आऊंगा। Okay, as well as last तक वीडियो में बने रहिएगा सो that आपको ये सारी की सारी चीज़ें पता चलती हुई नजर आए, फाइनेंशियल्स पता चले, बिजनेस मॉडल पता चलती हुई नजर आए, टेक्निकल क्या कह रहे हैं वो पता चलता हुआ नजर आया। आज आप देख भी रहे हैं लगभग 7% की गिरावट है। स्टिल मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ तो शायद कुछ ना कुछ हो सकता है, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा ताकि इस तरीके की वीडियो मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और जितना हो सके सीखने की कोशिश करना है। सीखने का तरीका वीडियोस है, जाके वीडियोस को देखिए, अपने आप को परफेक्ट बनाना है तो सीखना जरूर पड़ेगा, है ना। आप सीखेंगे तो आपको चीज़ें समझ में आएगी किस तरीके से चलती हुई नजर आती है। एज वेल एज बारीकियां सीखनी है तो बारीकियां सीखने के लिए हमने अपना एक कोर्स लॉन्च कर रखा है जो कि आपके सामने है। 8860540501, 8169261037, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, शेयर क्यों भागता है, क्यों गिरता है, ये जब क्यों के क्यों क्या कैसे के जवाब आपको मिलेंगे ना, तभी इस दुनिया में सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि क्यों क्या कैसे के जवाब मिलना, है ना। जब इसके जवाब मिल जाएंगे आपको समझ में आ जाएगा। तो आप ये जवाब हमारे कोर्स में ले सकते हैं। 25,000 रुपये का कोर्स है, 3 मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जाता है। एक बार कोर्स कंप्लीट करने के बाद 6 महीने से 1 साल, है ना, जरूर लगेगा। किसके लिए? बैक टेस्टिंग के लिए, एज वेल एज जो सिखाया गया है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए। फिर उसके बाद देखना आप यहाँ पर खुद ही किस तरीके से आगे बढ़ते हुए नजर आओगे। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, और अगर साथ में काम भी करना है किसी को तो इन्हीं नंबरों पर नोट करके आप हमारे साथ क्या कर सकते हैं, काम भी कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए Jash Engineering Ltd की बात कर रहे हैं। Is manufacturing a wide range of equipment for water intake system, water and water pumping station and treatment plants, storm water pumping station, water transmission line, power, steel, cement, paper and pulp, petrochemicals, chemicals, fertilizer and other processing plants। तो यहाँ पर हम बात करें बहुत सारे अलग अलग चीज़ों में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है, है ना। यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ देखिए Student and industry leader in India for most of these products are also export from these products to over 45 countries worldwide। तो यहाँ पर एक्सपोर्ट भी की जाती है अलग अलग 45 कंट्रियों में जो इनके अलग अलग प्रोडक्ट्स है। तो अलग अलग यहाँ पर वाइड रेंज है, है ना। एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए तो आपको इनके प्रोडक्ट से रिलेटेड सब कुछ एक पूरा एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा कि कंपनी किस तरीके से क्या क्या काम करती हुई नजर आती है। इनकी वेबसाइट पर एक बार विजिट कर लीजिए, आपको समझ में आता हुआ नजर आएगा कि ये कंपनी किस तरीके की कंपनी है और क्या यहाँ पर एक्टिविटीज करती हुई नजर आती है। अलग अलग कॉन्टिनेंट में अलग अलग यहाँ पर कंट्रीज के लिए भी काम करती हुई नजर आती है और ये सारे के सारे सेगमेंट के लिए। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और यहाँ देखिए मार्केट कैप 2463, तो मतलब क्या है, स्मॉल कैप।
जब मैं स्मॉल कैप की बात करूँ तो दो चीज़ें याद रखिएगा। सबसे पहले कि हमारे चैनल का नाम I am small cap investor है, तो हम स्मॉल कैप में ही यहाँ पर डील करते हुए नजर आते हैं, इसलिए यहाँ पर नाम भी ऐसे ही है और आपको बताया भी ऐसे ही स्मॉल कैप जाते हैं। दूसरी बात, यहाँ पर जब स्मॉल कैप की बात करूँ तो देखिए अभी आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा क्या कितने बेहतरीन रिटर्न है कि 100-150 रुपए वाला स्टॉक है ना, यहाँ पर कितने रुपए पहुंच गया, 2200-2300 रुपए तक गया है, है ना। तो जब भाग रहा है तो अच्छी बात है, बट जब गिरता है ना तो उसी तरीके से गिरता भी नजर आता है। तो इस चीज को भी हमेशा याद रखना है, इसलिए सही टाइम पे बाई करके सही टाइम पे प्रॉफिट बुक करना वो एक कला है, वो ही सीखना आपको है, जो कि हम अपने कोर्स में यहाँ पर सिखाते हैं। तो यहाँ पर हम बात करें इस पर्टिकुलर शेयर की, तो यहाँ देखिए 36 का पी है, इंडस्ट्री का पी 37 का है, तो अभी भी सस्ता नजर आता है, महंगा नहीं नजर आता, है ना। इसके अलावा डिविडेंड भी देती हुई नजर आती है, 10 की फेस वैल्यू भी है। जिस तरीके शेयर भागा आगे चल के मेरे ख्याल से स्प्लिट भी हो सकता है। और चीजें यहाँ देखें तो 41% के आसपास का प्लेजिंग भी है, जो कि यहाँ पर अच्छी 0.41% का है, जो कि नेग्लिजिबल है, है ना। इसके अलावा जो gross profit margin last quarter का है वो अच्छा खासा, सेल्स ग्रोथ अच्छी खासी है, रिटर्न ऑन एसेट यहाँ पर अच्छी खासी दिखाई देती है। इसके अलावा यहाँ देखेंगे प्रमोटर्स की होल्डिंग धीरे धीरे कम होती हुई नजर आ रही है, बट स्टिल एक हेल्दी प्रमोटर्स की होल्डिंग है 49% के आसपास की। एफआईएस की बात करें तो एफआईएस धीरे धीरे यहाँ पर अपना इंटरेस्ट लेते हुए <coughs> सॉरी नजर आते हुए दिखाई दे रही है। और डीआईएस की बात करें तो डीआईएस भी यहाँ पर आप देखेंगे लगभग 3.5% के आसपास यहाँ पर दिखाई देते हैं। पब्लिक की बात करें 45% की होल्डिंग है, जो कि बढ़ती हुई नजर आ रही है, बट उसमें भी आप यहाँ पर देखेंगे कुछ बड़े लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी लेके रख रखी है, ज़्यादा नहीं, 9692 यहाँ पर नंबर ऑफ इन्वेस्टर यहाँ पर काम करते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर क्या बल्क डील होती हुई नजर आ रही है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं और चीज़ों से रिलेटेड। तो सबसे पहले कंपनी के नंबर से रिलेटेड बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कंपनी के जो नंबर है ना धीरे धीरे अच्छे आते हुए दिखाई दे रहे हैं, कभी कम कभी ज़्यादा होते हुए नजर आ रहे हैं, बट स्टिल यहाँ पर देखिए 217 हाईएस्ट एवर पिछले 12 क्वार्टर का यहाँ पर नंबर आते हुए दिखाई दिए, जो कि ईयरली क्वार्टरली दोनों बेस पे अच्छे खासे हैं। नेट प्रॉफिट देखेंगे वो भी एज ऑपरेटिंग प्रॉफिट और एज वेल एज मार्जिन देखेंगे वो भी हाईएस्ट एवर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पर कंपनी का जो प्रॉफिट है ना वो भी नया हाईएस्ट एवर पिछले 12 क्वार्टर का है, है ना। ईपीएस बढ़ रहा है, तो क्या है कंपनी के जो नंबर है वो काफी अच्छे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। ईयरली बेस पे बात करें तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कंपनी स्लोली बट ग्रेजुअली बढ़ती हुई नजर आ रही है, और उस चीज का हम यहाँ पर देख भी सकते हैं कि किस तरीके से 2017 से लेके शेयर धीरे धीरे करके यहाँ पर किस रेंज तक पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर देखिए कंपनी के जो 1 करोड़ का प्रॉफिट था वो 67 करोड़ के प्रॉफिट तक पहुंच गया है। अच्छी बेहतरीन कंपनी नजर आती है। रिजर्व्स की बात करें तो 339 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है, ठीक है। बोरोइंग की बात करें 80 करोड़ के आसपास की बोरोइंग है, जो कि लगभग पिछले कुछ क्वार्टर से सेम ही नजर आती है। 6 करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे हैं इस पर्टिकुलर ईयर में।
और यहाँ पर बात करें इन्वेस्टमेंट भी 6 करोड़ का और 100 करोड़ के आसपास 96 करोड़ का यहाँ पर कैश पड़ा हुआ है। और यहाँ पर थोड़ा नीचे आते हैं तो हमने यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात कर ही ली है। तो फाइनेंशियल्स की बात करें तो फाइनेंशियल्स काफ़ी यहाँ पर बेहतरीन नजर आते हैं, जो कि आप ईयरली बेस पे भी यहाँ पर देख सकते हैं as well as quarterly base पे भी यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो आपको पता चलेगा डिविडेंड भी यहाँ पर मिलता हुआ नजर आता है, है ना। और सब यहाँ पर देखिए प्रेफरेंशियल बेसिस पे जो शेयर है ना 1500 के भाव पे यहाँ पर दिए भी गए हैं, तो ये चीज़ें अच्छी है। अब बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड कि चार्ट क्या कह रहा है, बट उससे पहले हमेशा से आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और चीज़ों को सीखने के लिए वीडियो जाके देखिए, शेयर करिए, एक एक दो दो बार रिपीट करके देखिए, तभी जाके एक्सपर्टीज आती है, है ना। 10,000 आवर्स देने पड़ते हैं कम से कम, तब जाके यहाँ पर एक्सपर्टीज आती है। और यहाँ पर बात करें, इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो और हमारा एक कोर्स कर सकते हो। एक बार कोर्स किया तो आपको बहुत सारी चीज़ें इजीली यहाँ पर समझ में आती हुई नजर आएगी। Jash Engineering Ltd से रिलेटेड अगर हम यहाँ पर बात करें तो आपको समझ में आएगा कि शेयर स्लोली और ग्रेजुअली किस तरीके से बढ़ता हुआ नजर आया, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर एक टॉप बनाने के बाद एक गिरावट हुई आज, है ना। आप कहेंगे कि इतने अच्छे रिजल्ट आए फिर भी यहाँ पर चीजें गिरती हुई नजर आई है, है ना। तो ये मार्केट का असूल है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि अच्छे रिजल्ट आ गए तो शेयर भागेगा और बुरे रिजल्ट आ गए तो गिरेगा। क्या होता है, चीजें जो हम सोचते हैं ना, मार्केट अलग ही बिहेव करती हुई नजर आती है। यहाँ पर आप देखोगे एक गिरावट हुई है, ठीक है। मुझे लगता है कि शायद यहाँ पर से बाउंस बैक आ जाना चाहिए, बट स्टिल बाउंस बैक नहीं आता है तो थोड़ी बहुत गिरावट अगर आती है और ये शेयर अगर आपको 1500 रुपये के भाव पे मिल जाता है, है ना, तो इससे अच्छा तो शेयर फिर मेरे हिसाब से कोई होगा ही नहीं। स्टिल मेरे कहने पर या किसी के कहने पर आपको बाई सेलिंग नहीं करना है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद का दिमाग करके यहाँ पर यूज करके यहाँ पर पैसे यहाँ पर लगाने हैं, क्योंकि इनके जो DIIs है, FIs है, एज वेल एज यहाँ पर जो यहाँ पर इनके प्रमोटर्स है वो धीरे धीरे हिस्सेदारी कम कर रहे हैं, वो भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी, ठीक है। क्योंकि शेयर बहुत ज़्यादा भागा है, बट बहुत ज़्यादा भागा है इसका मतलब ये नहीं है कि और नहीं भाग सकता, है ना। ये 2000 रुपये वाला स्टॉक 10,000 भी जा सकता है अगर कंपनी में कैलिबर होगा तो, बट स्टिल थोड़ा सा अगर नीचे मिल जाता है ये शेयर, ठीक है, जो कि यहाँ पर अगर मैंने जब बात करी थी 1500-1600 रुपये भाव पे, तो एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है, ठीक है। टारगेट की अगर मैं बात करूँ तो टारगेट मुझे नजर आता है कि अभी शायद जितना अच्छा खासा ये भाग लिया है, थोड़ा कंसोलिडेशन होना चाहिए, बट स्टिल या तो नीचे या फिर ये शेयर जिस दिन 2200 को क्रॉस करेगा, ठीक है ना, इसमें एक तेजी आएगी जो इसे 3000 और 4000 की तरफ भी यहाँ पर मूव करते हुए लेके जा सकती है। बट मेरे कहने पर, किसी और के कहने पर शेयर नहीं लेना है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है, चीज़ों को ध्यान से देखना है। देखने के लिए यहाँ पर हमारे नंबरों पे कांटेक्ट करके यहाँ पर कॉल करिए, मैसेज करिए, है ना, और कोर्स और साथ में काम कर सकते हैं। और जितना हो सके लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि यहाँ पर हमारे भी वीडियो बनाने का अच्छी से अच्छे शेयर आपके सामने प्रेजेंट करने का मौका मिलता रहे। So thank you so much, God bless.